हेलो एवरीवन, मैं Rashid Basri and welcome to your own study channel RB Good Ideas. इस सेशन में हम लोग class 10 Hindi A की बुक kshitij भाग दो के लेसन ram lakshman prashuram samvad को करेंगे। बस तीन मिनट में ये पूरा चैप्टर आपको समझ में आ जाएगा और साथ ही इस चैप्टर के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को भी मैं आपको करा दूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ram lakshman prashuram samvad के कवि तुलसीदास हैं। ये कविता रामचरितमानस के बालकांड का अंश है। इस अंश में सीता स्वयंवर के समय रामचंद्र द्वारा शिव धनुष तोड़ने के बाद परशुराम अत्यंत क्रोधित होकर राजा जनक के दरबार में आते हैं और राम लक्ष्मण के साथ उनका संवाद होता है। इस अंश में उसी संवाद को दर्शाया गया है। इस अंश में लक्ष्मण की व्यंग से भरी हुई युक्तियां और परशुराम का क्रोध प्रदर्शन ही इस अंश की प्रमुख विशेषता है। तुलसीदास 1532 में उत्तर प्रदेश के बांदा डिस्ट्रिक्ट के राजापुर गांव में पैदा हुए थे। वे बड़े राम भक्त थे और अपनी रचनाओं में उन्होंने उसी राम भक्ति और राम के प्रति अनन्य प्रेम को दर्शाया है। रामचरितमानस उनकी सर्वश्रेष्ठ और अत्यंत प्रसिद्ध रचना है। इसके अतिरिक्त विनय पत्रिका, कवितावली, कृष्ण गीतावली, दोहावली और गीतावली भी उनकी अन्य महत्वपूर्ण रचनाएं हैं। अपनी रचनाओं में उन्होंने अवधी और ब्रज भाषा का उपयोग किया है। 1623 में काशी में इनका देहांत हुआ। इस चैप्टर से कुल चार क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हैं। चारों सवाल kshitij और प्रीवियस ईयर पेपर से मैंने कलेक्ट किए हैं और इनका आंसर भी मैंने खुद ही बनाया है, इसलिए एवरेज मार्किंग का कोई टेंशन ही नहीं है। इस चैप्टर की क्वेश्चन आंसर की नोट्स की पीडीएफ मैंने ड्राइव पर अपलोड कर दी है और लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। लिंक को क्लिक करके पीडीएफ डाउनलोड कीजिए और नोट्स रेडी कर लीजिए। ये पीडीएफ आपको बहुत हेल्प करेगी। कुछ पूछना हो तो कमेंट कीजिए। मैं दुआ करता हूं कि मेरी नोट्स आपकी बहुत हेल्प करे और आपका एग्ज़ाम बहुत अच्छा जाए। अपना और अपने पेरेंट्स का ख्याल रखिएगा। Good bye.